फ्रेंट्स आप में से कई लोगों को जो है लाइट रूम एप्लिकेशन को लेकिए कई डाउट्स होते हैं कि उसमें पिच्चर को किस तरीके से एडिट किया जाए स्टेप बाइस तो फ्रेंट्स आज का ये वीडियो आप ही लोगों के लिए हैं आज मैं आपको बताने वाल लेंक आप उनके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो चलिए जाधा देर ना करते हैं वीडियो को शुरू करते हैं कि अ कि फ्रेंट्स सबसे पहले यहां पर जो है मैंने गैलरी में ये पिच्चर ले ली है और सबसे पहले हमें इसे इंपोर्ट करना है आपके पास तभी आएगा अगर आपके पास लेटेस्ट वाला लाइट्रूम है वरना आपको लाइट्रूम में जाके ही फोटो एड़ करना होगा तो यहां से मैं सिंप्ली से एड़ लाइड जो है कर लेता हूं कर ली और अप एसके बाद हमें लाइट्रूम अब्लिकेशन आपको करना है यह फोटो आपके आपकर उट्रूमेंट्र कर लिए यहां पर हमारे तीन स्टेप्स हैं 17 इंस्टेप सब से से आपको आपने लाइट की आज़स्टमेंट करनी है आपको यहाँ पे प्लिक करना और सबसे पहले आपको जो-हे लाइट अब करनी है आपकी पिछर के लेवल को अपको देखना एक्स पोजर इसमें जादा है कम है तो आपको उसी चाहिए यहाँ पर सब को सेट करना है तो मैं यहां पर थोड़ा कम करूंगा पांटरस्ट्न को थोड़ा सा बढ़ाऊंगा हाईलिट्ट दूस्स시면 पेम बिलकुल कम करही है और यहां पर मैं शैडो को थोड़ा सा पढ़ाऊंगा तो सोस्क्ष便गा पर मैं कम करूंगा और ब्लैक को थोड़ा सा कम करूंगा अब यहां पर आपकी जो बेसिक लाइट अजस्ट्मेंट हो गई है यहां पर आपको थोड़ा सा फोटो जो है फेस जो आपको डल देख सकता है आपको घबराने की कोई जरुवत नहीं यह वो जो है हमारा कलर सबसे पहले आपको यहां पर आपको वाइट बैलेंस दिख रहा होगा इसमें आपको मिलता है यहां पर मैं टेंपरेचर को थोड़ा सा यह से कम करने वाला हूं जैसा कि आप देख सकते टेंपरेचार इस प्सेता थोड़ा सा कम हो चुका है इसके बाद में इसकी भाइब रलहोंगा है और हरोवा करने के बाद यह मेरे ची मेरे जादा अचला लग रही है जो मेरा यहां से सेट हो चुका है अब इसके बाद हमारे दूसरे स्टेप में और एक स्टेप है वह है मिक्स में में जाना होगा मिक्स में अब यहां पर आपको आपके पिच्चर के कलर के हिसाब से आपको यहां पर करेक्शन करना यहां पर सबसे पहला जो मैं आपके कलर करेक्शन करने वाला हो इस पिच्चर में वो होगा ग्रीन कलर तो जैसा कि पीछे देख सकते जो ग्रास है वो ग्रीन कलर की है तो ग्रीन कलर में चलते है यहां से आपको करना हुख अगर जब बढ़ाएंगे तब यह बहुत ही डार्क ग्रीन कलर की हो जाएगी और इसका जोगर आप एकदम कम कर देंगे तो यलो कलर की घृट अच्छी लगती है यहां पर मैंने घ्रास को यलो कलर कर लिया आप यहां से इसका सेट्टूरेशन में बढ़ाऊंगा और लुमिनेंस में कम करूंगा लुमिनेंस कम करने से यह होगा जो उसकी ब्राइटनेस है वह कम हो जाएगी जिसे कि आपक तो औरन्हों जाएंगे औरइंज कलर क्या यहां पर हमें कुछ झिक तो नहीं रहा बट हमारा फेस जो है वह और से ही रिलेट करेगा तो हमें कुछ नहीं करना सिंपली यहां पर सेर्चुरेशन को थोड़ा सा कम कर देना है और लुमिनेंस को बढ़ा देना इसके बाद अपके आप फेस में इफेक्ट आप देख सकते हैं किस तरीके यहां पर बढ़ा है फेस पर हमारा फेस बैग्राउंड के इसाब से कितना बेतर नहीं लग रहा है अब यहां पर आप और लियुमिनेस बढ़ाएंगे तो ब्राइटनेस और बढ़ाएगी फेस के अब तीसरा कलर है यहां पर वह होने वाला है ब्लू में जाके इसके हम यहों को देखते हैं कि कौन से यहो किया है यहां पे मेरे को सही लग रही है लिए इसके बाद यहां से चलाद कर देते हैं ड Gracias कर लिए अगर अपके पिक्र में और कोई color है और आप उसमें कुछ करेक्शन करना हो तो आप कर सकते आप दूसरा स्टेप आ थे मह difेक्श करेक्शन करना हो तो कर सकते हैं अब दू सबसे पहले आपको clarity थोड़ी सी पिच्चर की बढ़ा लिनी है अब इसके बाद आपको जाना है split toning में आपको split toning आपको जाना है shadows में जाके आपको जिस आपकी picture में जौन से कलर की shadow होगी उसमें आपको थोड़ा सा इफेक्ट देना एक छोटा सा color डालके तो यहां पर मैं try करता हूँ कि यहां पर मैं थोड़ा सा orange shade दे दूँ कि यहां पर मैंने shadows में huge वह 45 रखा है और saturation इसकी 5 रखी है highlights में कोई भी यहां पर जो है कुछ भी मैं change नहीं करने वाला हो क्योंकि यहां अभी जो है मेरे picture अच्छी लग रही है मेरे को और अपने picture की जरुवत के मुताबिक आप खाम करें ज्यादा उसको over edit ना करें और यह सब प्रैक्टिस पर आपके डिपेंड करता है जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतने आपको नौलेज होगी तो यहां पर हमारे picture सिर्फ तीन स्टेप्स में हो चुकी है अगर आप चाहे तो कुछ आप प्रीशेट्स का भी यूज कर सकते जो कि आपको इधर देखने को मिलते हैं यहां मैं कोई भी प्रीशेट्स का यूज नहीं करने वाला हूं प्रीशेट्स जो है आपकी पिच्चर में इससे आ जाएगा तो फ्रेंस यहां से सब से पहले हम इस पिच्चर को कर लेते हैं से फ्री डॉट पे क्लिक करेंगे शेट्स टू डिवाइस यहां से ओके तो फ्रेंस यहां पर लाइटर्म के हमारी एडिट हो चुकी है खतम और इसी के साथ इस वीडियो को भी हम खतम करते हैं उमीद कर तो आपको यह वीडियो पसंद आई हो होगी तो पी लाइक करना ना भूले कमेंट जरू करके बताए कि आपको अगली वीडियो किस टॉपिक पर चाहिए तब तक के लिए बाए और लाइक जरूर कर देना और सब्सक्राइब करना मत बूलना ओके चलो चलते हैं मिलते हुआ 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 है